हलो गुड मॉरिंग डियर स्टुडंट डिस इस यूर मेंटर राजशनाद दिवे और आज इस वीडियो लेक्षे में मैं बहुत इंपॉर्टन माइनर्स और को फेक्टर्स ऑफ एन इलेमेंट ऑफ ए स्पेर माट्रिक्स इसके ओपर डिसक्स करूंगा यह कोश्चन साब के ब कि अनिक्ंट और को़ फेक्टर कैसे निकालना जिक स्टूरेंटरित इसक त्के धीकर नाम लिख लिए मार acne ons Most five all the uneven matrix दीएक के स्क्क्ञाइगा उसकी अनि में जिसके स्क्टे निकारे हैं कर दिए ए ंक्रॉस्चन के स्क्रूर मेंख घर्टन और अब गोल बात करते हैं कई बार मैंने आपको बता चुका हूँ अब यह एए आई जी क्या होटा है कि इसको जेनरल इलेमेंट्स है जेनरल इलेमेंट्स करेक्ट टिक नहीं इसको हम पहले तो रिप्रेजेंट्स करेंगे माईनरल इसको हम पहले तो रिप्रेजेंट्स करेंगे आई जे और यह कैसे आएगा विचेज़ ऑप्टेंट्स के जगव में क्या करता हूं विचेज़ ऑप्टेंट्स की डिटर्मिनेंट ओफ डिटर्मिनेंट ओफ सब मैट्रीक्स सब मैट्रीक्स मतलब इस मेट्रीक्स के है एक और मैट्रीक्स को मैं बना रहा हूं इसको सबब इसस और ऑप्टेंट पार रोब ऐसे लिखते को हम ऐसे लिखते हैं which is equal to the determinant of sub-matrix determinant of sub-matrix which is obtained which is obtained by identity Ith row and Jth column अगर आपने A, I, J का माइनर्स की बात करना है तो उस matrix में से Ith row और Jth column को हटा दीजिए उसके बाद में जो matrix बना है उसका determinant इसको हम बोलेंगे माइनर्स तरेक्ट है अच्छा इसके लिए अभी एक और चीज़ को नोट करें जैसे आपका यह matrix है यह A11, A12, A21 और A22 दीए टू क्रोस टू बात्रिक्स है इसको हम रीप्रेजेंट करते है इससे यह होगया determinant of A और यह आपको पहले से ही मालूम है determinant एक number है जो कि किसी square matrix के साथ में associated होता है देखो यह matrix और यह determinant correct है तो यह जो determinant है एक number है एक unique number है जो इस square matrix के साथ में associated है beginning से मैं matrix और determinant आपको साथ साथ लेंगे जा रहा हो concept को correct है कि नहीं तो अब जैसे ही करते हैं इसके corresponding determinant को ऐसे रिप्रेजेट करते हैं तो मैंने हर एक square matrix के साथ में determinant associate करना है क्योंकि determinant is a unique number which is always associated with the corresponding square matrix correct square matrix में हम determinant की बात करते हैं यह determinant सिफ square matrix के साथ में associated होता है यह बात आपको को बिल्कुल clear हो गई है अब यहां ब्याते हैं तो माइनर्स में माइज डिटेर्मिनेंट अब सब माट्रीक्स which is obtained by deleting the iathrop and jr column ठीक है अब इस definitions को verify करते कैसे रिखा लेंगे देखिए आपके पास में जैसी यह 3 x 3 matrix है यह entries उताएंगी a11 a12 a13 a21 a22 a23 a31 a32 और a33 यह 3 x 3 square matrix है और मैं m11 की बात कर लाओ m11 क्या है वोलो minor minor of a11 मतलब उस element की minor की हम बात कर रहें जो first row और first column में है और first row और first column में जो entry है वो a11 है इसके minor को हम represent करेंगे m11 से और यह कैसे आएगा कि आपने क्या करना है यह first row और यह first column इसको delete कर दो इसको delete करने के बाद में जो matrix आएगा उसका determinant matrix के आया determinant of यह matrix a22 a23 a32 और a33 यह देखिए यह जो matrix है न देखिए यह 3 x 3 matrix में सही यह 2 x 2 matrix निकला के लिए गया 3 x 3 matrix के entries सही हमने 2 x 2 matrix निकाला इसने इसको उसके respect में सब मैट्रिक्स बोलेंगे और यह सब मैट्रिक्स एक स्क्वेर मैट्रिक्स से इसके साथ में determinant associated है उस determinant को हम इस elements का minor बोलेंगे इसके बाद में मैं इसके सब मैट्रिक्स वर्ड यूज नी करूंगा सीधा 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 इसके यह जो determinant है यह associated है with the sub matrix which is in fact obtained by deleting the iath row and jth column to get the minor of aij element of the given matrix got the point के लिए रहे वर्डिक्स important रहती है उसके बाद तो इसका मतलर यह हो जाएगा student determinant a22 a23 a32 or a33 this is the determinant this is m11 अब एक बार explain कर देता हूं m12 m12 क्या है मैनर of what a12 क्या हैगा determinant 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 of what sub matrix and how this sub matrix we can obtain by deleting the first row and second column first row and second column को delete कर दिजिए ठीक है यह तो हो गया first row first row को delete किया second column को delete किया बज गया क्या यह मैट्रिक्स होचा a21 ठीक है a23 a31 clear और a33 और इसका डिटर्मेंट इस सम्पाट्रिक्स का डिटर्मेंट simply a21 a23 a23 उसके बाद में a31 और a33 यह हो गया minor m12 और ऐसे ही हम सारे elements के minor check out कर लेगे माइनर कैसे निकालना है आपको समझ में आ गया तो अब हम स्टार्ट करते प्राव्लम से फिर्स तो टू क्रॉस टू में निकालते माइनर्स अब आप देखेंगे कि मैं बात करूंगा m11 की इसको हम क्या मोलते हैं बोलो माइनर माइनर ऑप क्या जो एंट्री फर्स रो और फर्स कॉलम में यह क्या होगा फर्स रो और फर्स कॉलम को डिलिट करो बज़ क्या क्या सीधा-सीधा यहां तो पोर आ गया फोर एक मैट्रिक्स है और इसका करेंगे तो फोर यह आएगा करें तीक नहीं आई के बास समझ में थीक है साथ तो सिंप्ली एफ फोर यह बात को समझ दीजिए डिटर्मिनेंट ऑप सिंगल्टन मैट्रिक्स पोर इस सेंप्ली डिटर्मिनेंट पोर जो बॉडलेस कॉंसेट के जिसे दिख रहा है सिंप्ली फोर यह बात मतलब टेकनीकली आप समझ दिए क्या चीजिए स्टेट फ़रवड आप लिख सकते हैं सिंप्ली यह फोर करेंट यह हो गया फोर तो अब आते हैं एम वन टू माइनर और एवन टू होगा मतलब आप फर्स रो और सेकेंड कॉलम्स को डिलेट कर दीज अब आते हैं यह उनार चीजों को गांव लगो आ ड़ेंगे प्लाइं टू with Lösung सेकेंड रोग और वर्स कॉलम्स को का ओलो सेकेंड रो और फर्स कॉलम्स को करेंड क्या है यह है फिर्स्ट कॉल्म क्या यह है यह होगा सिधा सिधा तू और सिधा अब चीजों को समझ दिये और सिधा यह जो सेकेंड रोग और सेकेंड कॉलम हटा दीजिए सीधा आगया होगा च्पारिथ होगाी इच एंट्री मैं कुछ एंट्री इसके करा दूंगा इस एंट्री ओव दी माट्रिक्स ए इपोल टू से 1 2 3 4 0 5-1-2 3-3 कर दिया ठीक है यह बने कर दिया है अब मैं देखिए 3 क्रॉस 3 माट्रिक्स है अब मैं बात करूंगा एंट्री माट्रिक्स आएगा उस पर करस्पॉंडिंग डिटर्मिन इस सब्माट्रिक्स का करस्पॉंडिंग डिटर्मिन जो एक वैलू है एक यूनिक वैलू है जो उस सब्माट्रिक्स के साथ में असोसियेटेटेट है डाट यूनिक वैलू इस अब इसको कैलकुलेट कर दिए जीरो इसको माइनस करें तो यह पहले से माइनस है तो माइनस अब माइनस तेन डाट इस इक वाल टू टेन यह हो गया एक वान वन और ऐसे यह बागी चीज़ेटेट कर सकते हैं ठीक है तो अब आप सेम तरीके से दूसरे माइनस को भी कैलकुलेट करता है अब मैं सारे माइनस यहां कैलकुलेट करके तो नहीं दिखा हूँगा आपको जैसे यह M1 वर निकाले ठीक है अब मैं अगर M31 निकालना है मतलब थर्ड रो ठीक है फर्स्ट कॉलम डेट कर दीजिए जो बचेगा वो डेटर्मिनेट करें तो आपने इसको जब डिविट किया यह 3 है तो यह 2, यह 3, यह 0 और यह 5 यह जाएगा 10 माइनस 0 फिर से वापस आगा 10 तो यह होगे M31 तो इन दाट में यू कन फाइंड आउट इच एंड एवरी M11 फाइंड आउट कर सकते M12 फाइंड आउट कर सकते M M21 M22 M23 M31 M32 M33 Tricorn Maker 3 इतने मैंअशन निकमशी कर सकते मुख द्राइंड से ओपने प्रूप सर में लिख ली जिए निकाल कर पर इसके बाद में में इसका करता हूं कोकर है कि तो आप अपने समझद ही собствен के सीकिलने तो मांड निकलना तो आगे सब चीज वैसे उसके वहार डिपेंडेंटbig रहे एक套े जितना भी वन्हें अनूराश तक जाना है सब बार-बार minus को फेक्ट करें लगा और निकालना है co-factor co-factor of aij यह actually में minus 1 की power i plus j होता है minus 1 की power i plus j into mij मतलब जिस element का मुझे co-factor निकालना है पहले उसका तो मुझे minor निकालना ही पड़ेगा और उसके बाद उसको multiply करना है minus 1 की power i plus j से तो आप देखिए minus 1 की पावर आइक प्लस है मतलब यह माइस एक प्लस में आएगा माइस में वन की पावर अगर इवन हो जाएगा प्लस आजाए क्यों माइस वन की पावर और होगा तो आपका आपका और हो कर देंगे तो को फेक्टर मिलेगा जो दूसरे रिमेनिंग एंट्रिस के लिए तो सिंपल यह काम करना स्टुडेट्स कि मालटिप्रेट करें माइनस वन की पावर आई प्लस J से बस गया काम करता हम अग जैसे स्टू रॉप्रस्टो में आपके एकोल टू ऑन टू थू थी पूर तो मैंने निकालना है पहले को फेक्टर ओ एसको रिप्रेजन कैसे करते हैं और फेक्टर आई जे इसको करेंगे capital A11 से correct है और ये कैसे आएगा बोलो ये ऐसे आएगा minus 1 की power 1 plus 1 correct minus 1 की power 1 plus 1 और M11 तो minus 1 की power 2 हो जाएगी तो positive इस बार simply M11 और M11 कैसे निकाल दे आपको मालूम है first row first column को delete कर दीजे तो simply यहां पर four आगया क्योंकि one cross one determinant है यह four आगया correct है ठीके सब अब आते core factor मतलब डारेक्ट उल्टर इसना स्टार्ट कर देता हूं है A12 बोलो A12 क्या है core factor है किसका core factor है A12 का है कैसे निकालेंगे तो minus 1 की power 1 plus 2 into M12 यह हो जाएगा सीधा minus M12 अब यहां करना M12 का भी sign present ही हो सकता है माइनस हो सकता है इसके आगे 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 माइनस एक माइनस और फिर M12 first row second column इस बार first row और second column को delete कर दीजिए यह होगे first row and second column तो यह आया 3 finally यह आया minus 3 ठीक है और like that A21 की बात करेंगे A21 मतलब core factor अब यह बार बार नहीं लिखेंगे core factor of A21 मतलब minus 1 की power 2 plus 1 into M21 तो माइनस M21 होगा इस्टूटन्स करेंगे की निए ओके फाइन तो आप तेकेंगे minus M21 मतलब second row यह second row first column कोड़ा दीजिए तो आएगा simply minus 2 और उसी हिसाब से आप क्याने का जबते A22 और A22 direct कर दीजिए minus 1 की power 2 plus 2 into M22 simply M22 होगा M22 मतलब second row second column कोड़ा दीजिए answer आगया 1 इस पकर से अपने 2 cross 2 matrix में 4 factors निखा लिए करेक्ट के कोई इस्टू नहीं होना ची और मैं क्या बता हो आपको 3 cross 3 matrix में स्किल प्रेक्टिस करा देता हो जैसे यह एक matrix किये है second example 1 2 3 0 4 5 minus 1 minus 3 minus 2 अब मुझे निकालना है A11 A11 capital लिए मतलब यह क्या है co-factor co-factor किसका है co-factor of A11 कैसे आएगा minus 1 की power 1 plus 1 into M11 correct है minus 1 की power 2 करेंगे तो plus simply M11 आएगा M11 कैसे आता है तो first row और first column को delete कर दीए बच्चा जो हो है matrix का determinant correct simply 4 5 और minus 3 minus 2 यह हो जाएगा minus 8 और यह एक minus से तो plus हो गया मतलब 15 मतलब 7 यह हो गया आपका A11 correct है क्या को इश्यू मिलकुल ही चलिए अब में टारे A23 निकालता हो A23 क्या होगा minus 1 की power 2 plus 3 M23 correct यह हो जाएगा minus M23 मतलब M23 जो भी आएगा उसके आगे minus लगाना है correct यह ठीक है साथ इसको चेक आउट करते इसको चेक आउट करेंगे तो यह तो minus ठीक है और यह determined second row third column को delete करना है second row third column को delete करना है 1, 2, minus 1, minus 3 इसका minus पहले सही है यह तो होगे minus और यहाँ आते है अब calculate करेंगे तो minus 3 और यह minus से तो plus बन जाएगा 2 तो यह minus 1 और यह minus मतलब minus 1 that is equal to plus 1 इस पकर से आपको co factors को calculate करना है I hope that about co factors सारे elements के निकाल सकते यह आपका काम है आपको co factors कैसे निकालना है वो मैंने सिखा दिया माइनस कैसे निकालना है वो मैंने सिखा दिया है अब देखिए अब एक आता है co factor matrix को factor matrix कैसे बनेगा ठीक है देखिए A जो है वो A11, A12, A13, A21, A22, A23, A31, A32 और A3 यह एक square matrix है अपकोर्स 3 cross 3 है और अब मैं एक matrix बना रहा हूँ जो co factor matrix होगा co factor matrix कैसे बनेगा इसके co factor से बनेगा A11, A12, A13, A21, A22, A23, A31, A32 और A33 के लिए तो सारे elements के co factors निगालना है और उन co factor से एक matrix बनेगा उसको हम बोलेंगे co factor matrix के लिए मैं आपको 3 and 4, 2 cross 3 आसान है तो पहले आप निकाल के जिए A11, A11 मतलब minus 1 की power 1 plus 1 into M11 होगा करें तो simply M11 होगा M1 first row first column कोटा दीजे 4 आगया A12 की बात करेंगे minus 1 की power 1 plus 2 और यह M12 होगा तो यह simply minus M12 होगा minus M12 मतलब first row second column कोटा दीजे minus 3 होगा करेंगे ठीक है A21 A21 करेंगे तो minus 1 की power 2 plus 1 होगा M21 होगा फिर से minus M21 second row first column second row first column 2 तो minus 2 करेंगे की है minus minus A और अब आते A22 A22 के होगा minus 1 की power 2 plus 2 M22 तो simply M22 M22 मतलब second row second column simply 1 तो देखिए अब मेरे को बना रहा है co-factor matrix co-factor matrix कैसे होगा देखिए यह बनता है A11 A12 A21 और A22 तो यहां पर देखिए A114 A12-3 A21-2 और A21 यह बन गया आपका co-factor matrix ठीक है कि नहीं find two real students इसको बोलेंगे co-factor matrix ऐसे ही आप three cross three matrix में भी co-factor matrix निकाल सकते हैं उसके लिए मैं simple से आपके एक example देता हूं आप इसमें co-factor matrix निकालना so find co-factor matrix of A equal to 102-345-3-1-2 इसका co-factor matrix आपको निकालना तो इस वीडियो लेक्शिस में हमने minus कैसे निकालना है और co-factor matrix कैसे निकालना और co-factor matrix कैसे construct करना है यह भी देख लें नेक्स वीडियो लेक्शिस में a joint of a matrix इसके ओपर discuss करेंगे students